Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, ये आपके सामने एक top load washing machine LG की, इसमें जो फॉल्ट आ रहा है वो इसकी Drain Assembly जो है वहाँ से वाटर लीक है। इसकी जो ड्रेन कॉक है वो एकदम प्रॉपर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बट यहाँ पे क्या है पानी इसमें गिर रहा है बार बार, ये कस्टमर की शिकायत थी। तो हमने क्या किया है, इसकी जो कॉक है उसको बाहर निकाल दिया। उसके बाद क्या है हम इसको चेंज करके आपको दिखाएंगे। जो Drain Assembly है उसको हम रिमूव करेंगे, उसके बाद आपको एक न्यू ड्रेन Drain Assembly है उसको हम इसमें लगा के दिखाएंगे कैसे फिट करते हैं और आपको ये भी बताएंगे। ये प्रैक्टिकल है सारा, आप अच्छे से देखें और अच्छे से समझ जाएं। तो इसको क्या है मैंने निकाल दिया इसको। इसके बाद क्या है आप ये जो Drain Assembly ओल्ड वाली, इसके क्या है दो स्क्रू लगे होते हैं, ठीक है। वो आप 10 एम एम की गोटी होती है, टामी की मदद से इसको ओपन कर सकते हैं। तो वो मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा। और बाकी ये पाइप है, इसको पाइप को आपको बाहर निकाल देना है। जो पाइप है इसको निकाल के इसका जो पहले क्लिप निकला है, क्लिप होता है एक, वो निकाल देना। उसके बाद इसको हमने रिमूव कर देना। इसके बाद ये दो स्क्रू हैं, एक नीचे एक ऊपर की साइड, इन दोनों को रिमूव कर देना। उसके बाद आप इसको निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे जो गोटी का जो साइज़ है वो 10 एम एम की है, देखिए 10 एम एम या 8 एम एम की लगती है। यहाँ पर क्या है 10 एम एम कुछ स्क्रू होते हैं, कुछ 8 एम एम के स्क्रू होते हैं। तो वहाँ पे क्या है ये दोनों आपको अच्छे से मतलब रिमूव कर देना है। और जो आप जैसे रिमूव करते हैं एक चीज़ का ध्यान रखें, जब आप जो भी काम करते हैं पहले आपको देख लें कि आप कैसे उसको बाहर निकालते हैं, क्योंकि बाद में दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर कोई दिक्कत आ रही है तब आप वहाँ पे क्या है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में देख देख के उससे कर सकते हैं। तो इसमें क्या है हमने दोनों स्क्रू जो है ओपन कर लेना है अच्छे से। फिर उसके बाद जो Drain Assembly है उसको हम कैसे बाहर निकालेंगे, ठीक है, वो भी आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे क्या है दो मतलब अटैच होते हैं इसके स्क्रू, इसी दो पे रुकी होती है ये। फिर क्या है इसको हमें निकाल देना है। ये चीज़ें आप अच्छे से प्यार से बाहर खींचेंगे फिर इच्छा आएगी। ये देख रहे हैं आप निकल गई। और इसमें जो गंदगी है वो भी आप निकाल सकते हैं। तो आप देख रहे हैं ये हमने निकाल दिए, ठीक है। ये जो Drain Assembly ओल्ड वाली है ये लीक थी ये, क्योंकि इसमें पानी मतलब गिर रहा था, पानी एक एक बूंद गिरता था तो बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता था, तो इस वजह से ये दिक्कत आ रही थी। तो पानी जितना भी था सर्फ का, जो भी एरियल जो भी पाउडर यूज़ करते थे वो निकल जाता। तो हमें क्या है न्यू एक असेंबली लिए, इसको हम आपको फिट करके दिखाएंगे कि फिट कैसे करते हैं, और आपको जो ड्रेन वाली मोटर है उसको भी फिट करके दिखाएंगे कि आप उसको कैसे फिट कर सकते हैं। तो ये चीज़ है, आप जैसा आपने ओपन किया है वैसे आपको फिट कर देना है। इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है, जो भी इंडस्ट्री है जो भी गंदगी है उसको आपको निकाल देना है, ठीक है। तो ये जो गंदगी हमने बाहर निकाल दी है और इसके बाद क्या है इसको अटैच कर देना है। और इसकी जो ड्रेन कॉक है उसको पहले निकाल देना है, फिर इसके बाद आपको इसको अटैच करना है।
तो ये आप देख रहे हैं, यहाँ से मैं ऊपर की साइड से आपको दिखा रहा हूँ और ये प्रॉपर तरीके से इसमें अच्छे से मतलब फंसा देना है जिससे कि ठीक हो जाए। आप देख रहे हैं यहाँ पर क्या है, अच्छे से एकदम प्रॉपर तरीके से फंस गई। फिर जो स्क्रू की स्पेस है वहीं पे आपको स्क्रू को अच्छे से दोनों को टाइट कर देना है। जो स्क्रू जैसे आपने ओपन की थी वैसे ही टाइट कर देना है अच्छे से। ये आप देख रहे हैं एकदम प्रॉपर तरीके से स्पेस आ गया है। अगर थोड़ा बहुत इधर उधर है तो आप थोड़ा बहुत हिला डुला के आप इसको ठीक कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, दोनों स्क्रू अच्छे से टाइट कर देना है। तो जो वाटर वाली जो प्रॉब्लम है, जो लीकेज थी, तो वो ठीक हो जाएगी। तो और आप ऐसे चेंज भी कर सकते हैं। इन दोनों को, दोनों स्क्रू इन दोनों को अच्छे से टाइट कर देना है। तो हमने नीचे वाला टाइट कर दिया, बाकी ऊपर वाला जो है वो भी टाइट कर देना है। इन दोनों को टाइट करके फिर उसके बाद हम जो ड्रेन कॉक है उसको कैसे फिट कर सकते हैं, कैसे फिट करना चाहिए, उसके टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगा, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होंगे। तो आपको वीडियो को बस पूरा वॉच करना और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्सों के साथ। तो इसके बाद क्या है, इसको पाइप को भी आपको अटैच कर देना और प्लस ड्रेन कॉक जो है उसको भी आपको अच्छे से अटैच कर देना है। तो अभी क्या है, हमने पाइप जो है पाइप अटैच कर दिया है। उसके बाद क्या है, इसका जो क्लिप था वो भी हमने अच्छे से अटैच कर दिया। उसके बाद ये ड्रेन कॉक है, इसको आप कैसे लगा सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका जो स्क्रू होता है उसको रिमूव कर देना है। जो स्क्रू मतलब इसमें ड्रेन कॉक में लगा होता है उसको रिमूव कर देना। और ये जो ड्रेन मोटर है इसको भी हम फिट करके आपको दिखाएंगे कि आप इसको कैसे फिट कर सकते हैं। तो इसको क्या है, रिमूव कर देना है, इसका जो स्क्रू है इसको निकाल देना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका जो ड्रेन मोटर का जो आगे के नोब होती है वो अच्छे से प्रॉपर तरीके से फंस जाती है। अगर ये नहीं निकालेंगे तो आपको बहुत दिक्कत होती है, बहुत परेशानी से मतलब लगती है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये अच्छे से फंस जाएगी इसमें। और ये चीज़ जो गरारी है इसमें अटैच होता है, वो नट जो होता है यहाँ पे जब लगता है तो क्या होता है, ड्रेन मोटर जब स्पिन मोड पर आती है तब इसको ईंचती है, ठीक है। जब ईंचती है तो इसके गियर बॉक्स में जो करारी लगी होती है वो हट जाती है। फिर उसके बाद क्या है, स्पिन मोटर केवल चलती है, इस तरीके से वर्क करता है ये। तो इसमें क्या है, अब आप जब लगाएंगे इसको तो इसको वापस मतलब इसको इंच लेंगे, उसके बाद क्या है थोड़ा स्पेस बन जाता है, क्योंकि स्पेस बहुत कम होता है इसमें टॉप लोड washing machine में, तो थोड़ी बहुत दिक्कत होती है। कोई नहीं, दिक्कत तो होती है मगर ये काम हो जाएगा। आपको क्या है, इसको थोड़ा सा बैक मतलब पीछे की तरफ खिसकाना है और इसको अंदर कर देना है, ठीक है। अंदर करके इसको क्या है, इसकी जो चूड़ी है प्रॉपर तरीके से एक ही बार में अच्छे से आपको चढ़ानी है, जिससे कि स्लिप ना हो, क्योंकि प्लास्टिक होती है तो स्लिप होने के चांसेस रहते हैं। तो आपको क्या है, केयरफुली तरीके से इसका वर्क करना है, ठीक है। जब आप इसको अटैच कर लेंगे उसके बाद क्या है, इसको प्रॉपर तरीके से चढ़ा देंगे इसकी जो चूड़ी है। फिर क्या करेंगे आप, इसका जो स्क्रू है, स्क्रू को अच्छे से टाइट कर देंगे।
तो यहाँ पे क्या है, ये हमने एकदम प्रॉपर तरीके से चढ़ा दी। आप देख रहे हैं, आप जो जहाँ पे ये पकड़े हैं इसकी गरारी, वहाँ पे इसके आगे एक स्क्रू लगना है। जो अभी स्क्रू हमने ओपन किया था वही स्क्रू वहाँ पे लगेगा। तो स्क्रू वहाँ पे लगेगा तो उससे क्या होगा, स्क्रू भी आपको मतलब बाद में लगाना है। पहले आपको क्या करना है, ड्रेन मोटर की जो नोप होती है वो इसके अंदर डाल देनी है, ठीक है। ये देख रहे हैं आप, इस तरीके से यहाँ पे स्क्रू लग जाएगा। उसके बाद ये ड्रेन मोटर की जो नोप है ये इसके अंदर अटैच हो जाए। ये ड्रेन मोटर की जो नोप होती है वो एकदम प्रॉपर तरीके से अंदर होना चाहिए, वरना बाद में दिक्कत होती है। क्योंकि अगर ये ठीक से प्रॉपर तरीके से नहीं बैठती या फिर प्रॉपर तरीके से नहीं लगती है तो इसमें क्या, अगर थोड़ा बहुत भी ऊपर रहेगा ये तो इसमें अगर आप वॉश करते हैं तो भी वाटर लीक होगा, क्योंकि वहाँ से पानी आता रहेगा। तो जब हम इस पर वॉश मोड वॉश मोड पे हम इसको ऑन करते हैं washing machine को, तो इसमें क्या होता है, आधी ड्रेन मोटर खिंचती है, ठीक है। स्पिन मोड पर जब हम करते हैं तो इसमें पूरी ड्रेन मोटर अंदर तक जाती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये हमें क्या है, इसमें लगा देना है। फिर उसके बाद क्या है, इसको अच्छे से टाइट कर देना है। बस जो स्क्रू है हमेशा ध्यान रखना है आपको, स्क्रू इस पत्ती से आगे ही लगता है, ठीक है। इन तीनों को हम अच्छे से टाइट कर देंगे। यहाँ पे जो टामी का साइज़ है, जो गोटी का साइज़ है वो आठ एम एम है, ठीक है। मोस्टली आठ एम एम और दस एम एम की ही यूज़ होती है washing machine में, चाहे वो सेमी ऑटोमेटिक हो या फिर फुली ऑटोमेटिक हो। तो इन तीनों को अच्छे से टाइट कर देना, मोटर को बहुत अच्छे से टाइट कर देना है, ठीक है। लूजिंग नहीं रहना चाहिए, वरना दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि अगर डिसबैलेंस होगी थोड़ी बहुत भी फिर दिक्कत देगी पानी में और आपकी ड्रेन मोटर भी नहीं चलेगी। तो इनको अच्छे से टाइट कर देना है। फिर क्या है, इसको हल्के से मतलब पीछे की तरफ साइड लेना है और उसके बाद इसको अटैच कर देना है। तो यहाँ पे जो इसके आगे वाले जो नोप है वो प्रॉपर तरीके से बैठ जाएगी और उसके अंदर चली जाएगी। जब ये अंदर चली जाएगी तब आपका प्रॉपर तरीके से वर्क करेगी। तो इसकी जो प्लास्टिक है बिल्कुल ही अंदर चली जाना चाहिए, ठीक है, अंदर हो जाना चाहिए तभी काम होगा। अगर ये थोड़ी बहुत भी आगे रहेगी तो इसमें दिक्कत होगी आपके वाटर में, क्योंकि वहाँ से क्या है, अगर आप वॉश मोड पे ही चलाएंगे तब भी पानी ड्रेन कॉक जो होती है, ड्रेन वाला जो पाइप निकलता है बाहर, वहाँ से पानी निकलता रहता है। तो इसको क्या है, बहुत अच्छे से आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल अंदर आ जाना चाहिए इसके। अगर ऊपर रहेगी तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, तो आपको क्या है, या फिर आप पहले भी मतलब इसको निकाल के कर सकते हैं। तो इसके बाद क्या है, इसका जो एक पार्सल है वहाँ बैक साइड पहले एक उंगली से अटैच कर लें, उसके सेंटर को देख लें। जब सेंटर को देख लेंगे उसके बाद क्या है, आप इस नट को लगाएं और नट को अच्छे से प्रॉपर तरीके से टाइट कर दें। इसको टाइट करने के बाद उसके बाद आपको मतलब मशीन ऑन कर देंगे, जो दिक्कत होगी वो दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि सब कुछ एकदम प्रॉपर तरीके से हो जाएगा। इस स्क्रू बहुत अच्छे से टाइट कर देना है। मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ जिससे कि आपको अच्छे से नज़र आ जाए। तो पहले आप पेचकस से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा बहुत। उसके बाद आप टामी की मदद से कर सकते हैं, टामी से क्या है अच्छे से टाइट हो जाएगा फ्रेंड्स।
तो ये क्या है, ये टाइट हो चुका है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको टामी से टाइट कर देंगे। टामी से जब हम टाइट कर देंगे तो इसमें प्रॉपर तरीके से ये टाइट हो जाएगा अच्छे से। और फिर मशीन आप ऑन कर सकते हैं, पानी इसमें मतलब मशीन में डाल के देख सकते हैं। फिर उसके बाद लीकेज तो नहीं है, या फिर लीकेज अगर होगी तो दिक्कत होगी, तो आपको क्या है पानी डाल के चेकआउट कर लेना है। ये चीज़ आप देख रहे हैं, ये चीज़ ऐसे इचेगी, ठीक है। जब ड्रेन मोटर हमारी चलेगी तो क्या हुआ, ये इचेगी। फिर इसी तरीके से ये काम करता है, क्योंकि गरारी इसकी हट जाती है, फिर स्पिन मोड पे चलती है, फिर ये पानी। तो अभी क्या है, मैं आपको मशीन को ऑन करके देख रहे हैं आप, इस समय मैंने स्पिन मोड पे करा और पानी बाहर आ गया, ठीक। तब ये मोटर भी चलेगी, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा, ठीक है। इसका ड्रम हिलेगा, वो आप देख सकते हैं कि ड्रम इसका कैसे काम करता है, ड्रम कैसे हिलता है फ्रेंड्स। तो अभी देख रहे हैं आप ड्रम हिलने लगा। इस कंडीशन में क्या आपकी washing machine जो है मतलब स्पिन मोड पे चलने लगी। तो फ्रेंड्स आप ऐसे ही कर सकते हैं काम, और इसका जो Drain Assembly ऐसे ही चेंज कर सकते हैं। बाकी जो मैंने मोटर बताई, मोटर जो ड्रेन मोटर होती है वो कैसे वर्क करती है और गरारी कैसे हटती है, ये सारी चीज़ मैंने बताई। फ्रेंड्स आपको वीडियो अगर अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और ऐसी वीडियो देखने के लिए बस चैनल को सब्सक्राइब करे रहो। Thank you for watching.